Welcome friends, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है हमारे चैनल पे, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले, सबसे पहले तो सभी भारतवासियों को हमारी तरफ से स्वत्यंतरता दिवस की हार्दिक शुब कामना है, आज 15 अगस का दिन है, याने की दोनों ही फिल्में, याने की OMG2 और और OMG2 के Box Office Collections के बारे में, जहां पर देखा जाए तो दोनों ही फिल्मों ने बहुती गजब की एडवांस बुकिंग की है, आज याने की 15 अगस्ट के लिए, तो वो कितनी गजब की है, उसके बारे में बात करने से पहले हम सबसे बात कर लेते हैं फिल्म के, पहले तीन दि से जो है, गदर 2 के Box Office Collections को एक दिन पहले प्रेडिक करबाना बहुती मुश्किल होने वाला है, अब अगर बात करें पहले तीन दिन के Official Box Office Collections की, तो फिल्म गदर 2 ने अपने पहले दिन 40.10 croz का net collection किया था, वहीं दूसरे दिन इंडिया से फिल्म ने 43.08 croz का collection किया, तीसर दिन का जो Official Producer Figure निकल के आया, वो है Around 51.70 croz का, और इसी के सासाथ फिल्म ने 3 दिन में Total 134.88 croz का net collection और 159 croz का gross collection किया केवल इंडिया से, बात करें Overseas की, तो फिल्म ने Overseas में भी जो है बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हुए 20 crore के आसपास का gross collection कर लिया है, और इसी क सासाथ फिल्म का जो Worldwide Total Gross Collection बनता है पहले 3 दिन का, वो है 179 croz का, बात करें Monday यानि की 4 दिन की, तो morning से ही जो है फिल्म ने बहुत ही कमाल का performance दिखाना स्टार्ट किया, जहां पर फिल्म की morning occupancy थी 25.66% की, afternoon occupancy जा पहुंची 48% पर, evening occupancy रही 66.26% की, और night occupancy जा पहुंची 86. 56.29% पर और इसी का एक कारण है कि overall 56.58% की occupancy के साथ, फिल्म गदर टू कहीना कहीं केवल Monday से ही 38 से 39 croz के आसपास का net collection करने जा रही है, आपको बदा दे कि जब दिन की शुरुआत हुई थी तो 30 crore, 30-32 crore से शुरुआत हुई थी, trade और trackers जो है 30-32 crore के आसपास का estimation लगा रहे थे, पर दिन खतम होते होते, ये figure 38-39 croz पर आप पहुंचा है, और शायद हो भी सकता है कि producers figures आपको 40 crore के बहुत ही करीब नजर आ सकते हैं, अब अगर फिल्म 38 से 39 crore के आसपास का net collection करती है, मंडे को तो इसके सामने जो gross collection बनेगा, वो है around 45 croz का, और इसी के साथ 4 द collection कर जाएगी, अब अगर बात करें, सबसे बड़े दिन यानि की 15 अगस्ट यानि की आज की तो अगर advance booking की हम बात करें, तो पहले दिन की फिल्म की advance booking होई थी 18 crore की, दूसे दिन की फिल्म की advance booking होई थी 16 crore की, तीसे दिन की advance booking होई थी 28 crore की, और चौते दिन की advance booking होई थी 13 क्रोर की और आपको बता दें कि आज यानि की पांचवे दिन की जो एडवांस बुकिंग हुई है वो है पूरे-पूरे 33 क्रोर की जियां दोस्तों फिल्म ने जो है आज के दिन के लिए 33 क्रोस का एडवांस बुकिंग किया है तो ये समझके चलिए कि आज के दिन 15 अगस्ट को ये फिल्म कम से कम नहीं नहीं तो 54-55 क्रोस के आजपास का net collection सिर्फ net collection करने जा रही है gross collection आ रहा हम से 60 क्रोर के उपर चला जाएगा तो आज कहीं ना कहीं गदर टू के overall run का जो है सबसे बड़ा दिन होने वाला है अगर आज के दिन को आगे future में कभी शायद beat कर जाती है तो कह सकते हैं कि एक चमतकार ही होगा देखते हैं आज के दिन film क्या record set करती है हाला कि Monday को film ने जिसन से perform किया है जो collections आने वाले हैं वो अपने आप में एक all time record है किसी भी non holiday single Monday के लिए तो देखते हैं आज के दिन film का कैसा रहता है अब अगर इसके सामने बात करे film omg2 के बारे में तो इस film का performance भी जो है सोमवार को काफी बहतरीन रहा expectation से जादा ही इस film में perform करके दिखाया जैसा कि मैंने का था night occupancy क्योंकि 15 अगस की छुटी हगले दिन तो जबरदस्त रहेगी और उसका एक advantage दोनों ही फिल्मों को मिलेगा अब अगर बात करें film के तीन दिन के official box office collections की तो film omg2 ने अपने पहले दिन इंडिया से 10.26 croz का net collection किया था दूसर दिन फिल्म ने किये 15.30 croz का collection तीसर दिन फिल्म का जो collection officially report किया गया है वो है 17.55 croz का और इसे के साथ साथ तीन दिन का जो इंडिया का total net collection मनता है वो है 43.11 croz का और जो gross collection मनता है वो है 50.80 croz का overseas से film ने 9.20 croz का collection करते हुए तीन दिन के अंदर अंदर worldwide 60 croz यान की 60 croz का जो है gross collection कर लिया है बात करें मंडे यान की चौथे दिन की तो मंडे को morning occupancy रही थी 20.54% की afternoon में अच्छा खासा जंप देखने को मिला occupancy पहुँची 36% पर evening occupancy रही 46.44% की और night में गजब का जंप देखने को मिला और occupancy जा पहुँची सीदे 72.59% पर और इसे के साथ साथ overall एक 44.03% की occupancy के साथ कही ना कही film omg2 अपने चौथे दिन यान की मंडे को 11 या फिर कहें साड़े 11 क्रोर के आसपास का net collection करने जा रही है और गर ऐसा होता है तो चार दिन में ही film जो है केवल इंडिया से 54.61 क्रोज का net collection और 64 क्रोज का gross collection कर जाएगी अब अगर बात करें film के आज के दिन यानि की पांचवे दिन की advance booking की तो film omg2 के run का अब तक का सबसे बड़ा दिन आज होने जा रहा है जहां पर advance booking level पर ही जो है बहुती कमाल के figures नजर आ रहे है day 1 film की advance booking हुई थी 3.3 क्रोज की day 2 की advance booking हुई थी 5.25 क्रोज की day 3 की advance booking हुई थी 8.42 क्रोज की day 4 को advance booking हुई थी 3.5 क्रोज की और day 5 की जो advance booking हुई है वो है 8.8 करोज यान की almost 9 करोड के आसपास की तो कही न कहीं आज के दिन film OMG2 बहुत ही आसानी से मेरे साब से 17-18 शायद 19 करोड के आकडे को भी जो है टच कर जाएगी और OMG2 भी जो है box office पर एक clean hit का tag ले जाएगी तो देखते हैं आज का दिन दोनों ही फिल्मों के लिए कितना बड़ा रहता है बड़ा तो definitely रहेगा कितना बड़ा रहता है वो देखने वाली बात होगी especially Goddard 2 क्या performance दिखाएगी कि आज फिर से कैसा दिन निकल के आएगा जहाँ पर फिल्म होते होते कुछ और हो जाएगा ये देखना काफी interesting होगा वैसे आपका आज का personal estimation क्या है फिल्म Goddard 2 और OMG 2 को लेकर comment section में जरूर बताईएगा तो दोस्ते बसने तक आज को मैं वीडियो उमीद करते वीडियो को पसंदाया होगा वो पसंदाया तो वीडियो को लाइक शेज जरूर कीजेगा मिलते हमारे अगले वीडियो में तो अब तक लिए बाब बाई टेक केर